नमस्कार स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में दोस्तो इस वीडियो में आप सभी को उतारे वाला हूँ कि कैसे सुसान सिंग राजपूत केस में वो पेंडराइब मिल गई है जिसको लेकर CBI की टिम भी अब बहुत ज़्यादा खुस नजर आ रही है और कहाए जा रहा है कि इसी पेंडराइब में सुसान सिंग राजपूत केस से रिलेटिड कई सारे बड़े सभूत छुपा कर रखे गए हैं इसलिए आप सभी हमारी इस वीडियो को अंतर तक देखेगा इससे देखने के बाद आपको पता चलने वाला है कि अब दोस्तों ना सिरफ सुसान सिंग राजपूत का केस सुलजने वाला है बलकि इसी पेंडराइब से तमाम तरह के सबूस सामने निकल कर आएंगे और जो मुझरिम है वो चाहे लाग छुपने की कोसिस कर लें तो भी बच नहीं पाएंगे जी हाँ ये बात तो आप सभी जानते होंगे कि सुसान सिंग राजपूत केस में दोस्तों पेंडराइब का किस तरह का इस्तिमाल किया गया लेकिन इसी भी जब एक टूटी हुई पेंडराइब सामने आई तो हर किसी के होस उड़ गए और सभी को पता चल गया कि यही वो पेंडराइब है जिसमें सुसान सिंग राजपूत केस में कई सारे बड़े और एहम सबूत छुपा कर रखे गए होंगे और CBI को जब से सबूत हाथ लगा है तब से CBI की टीम भी पूरी तरह से दहल गई है और CBI को समझ में आ गया है कि जल्द से जल्द अगर इस केस को सुलजाना है हाला कि पूरी तरह से क्लियर नहीं हुपाया है कि इस पेंडराइब में अभी तक कौन-कौन से सबूत है लेकिन एक बात क्लियर है जिस तरह से पेंडराइब को डैमेज कर दिया गया है और तोड़े दिंग की कोसिस की गई है अब दोस्तों आने वाल दिनों में सुसान सिंग राजपूत का केस बहुत जल्द सुलजेगा इनसाफ होगा और पता चल जाएगा कि कातिलों ने आखिरकार किस वज़े से इस पेंडराइब को तोड़ा और सुसान सिंग राजपूत ने कौन-कौन से सबूत चुपाये थे सारी जाच होगी फॉरेंसिक लैब में और उसके बास सच्चाई सामने आ जाएगी तो यही था वीडियो में वीडियो को लाइक करना इसे और लोग के साथ सेर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना धन्यवाद